मेरे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों, आज मैं आप लोगों को आपका ये fourth lesson Mister Garbage and Mrs Polythene, Mister कूड़ा करकट गार्बेज और Mrs Polythene पन्नी वाली जो थैली है, इसी पाठ को शुरू करते हैं। बहुत ध्यान से बच्चों समझना। A girl was talking to a heap of garbage. A girl was, एक लड़की थी, टॉकिंग बातचीत कर रही, to a heap of garbage, कूड़ा करकट के हीप ढेर से बातचीत कर रही थी। गर्ल लड़की कहती है, who are you, तुम कौन हो? You smell so bad, तुम्हें इतनी बदबू आती है। You smell महकते हो, सो बैड इतने बुरे, तुम इतने बुरे महकते हो। आई मे फॉल सिक, मैं बीमार हो सकती हूँ। मिस्टर गार्बेज कहते हैं, I am Mister Garbage, मैं मिस्टर गार्बेज हूँ, मैं मिस्टर कूड़ा करकट हूँ। I am found everywhere, I am found मैं पाया जाता हूँ, एवरीवेयर हर जगह, मैं हर जगह पाया जाता हूँ। गर्ल लड़की कहती है, you look so अगली, तुम बहुत बदसूरत दिखते हो। What are you made of, तुम किससे बने हो? Mister Garbage, I am made of, मैं बना हुआ हूँ, वेजिटेबल पील्स, सब्जियों के छिलकों से, ओल्ड एंड टॉर्न क्लॉथ्स, पुराने और फटे हुए कपड़ों से, शूज जूतों से, यूटेंसिल्स बर्तनों से, पेपर्स कागजों से, एंड एनीथिंग और वह कोई भी चीज़, यूजलेस जो व्यर्थ हो, बेकार हो, that you throw away जिसे आप बाहर फेंक देते हैं, दूर फेंक देते हैं, मैं उससे बना हुआ हूँ। लड़की कहती है, girl, where do you live Mister Garbage, mister कूड़ा करकट, वेयर do you live, तुम कहाँ रहते हो? मिस्टर गार्बेज कूड़ा करकट कहता है, dustbin is my home. Dustbin कहते हैं कूड़े के डिब्बे को, जिसमें आप लोग कूड़ा करकट डालते हैं अपने घरों में। Is my home, मेरा घर है। डस्टबिन ही मेरा घर है। You can also put me in a pit. You आप सकते हो भी पुट मी रख इन ए पिट एक गड्ढे में एंड कवर it और इसे ढक सकते हो। आप गड्ढे में भी रख सकते हो और इसे ढक सकते हो। Then why are you here तो फिर तुम यहाँ क्यों हो? लड़की कहती है then तब वाई आर यू हियर तुम यहाँ क्यों हो? मिस्टर Garbage कूड़ा करकट कहता है I am here because people throw me anywhere they like. मैं यहाँ हूँ because क्योंकि पीपल थ्रो लोग फेंक देते हैं मी मुझे एनीवेयर कहीं भी they like जहाँ वे पसंद करें। मैं यहाँ इसलिए हूँ क्योंकि लोग मुझे जहाँ पसंद करते हैं वहाँ फेंक देते हैं, कहीं भी फेंक देते हैं। If they put me in a pit, यदि मुझे वे गड्ढे में रखते हैं एंड कवर it और इसे ढक देते हैं, I may become useful for them, मैं उनके लिए बिकम हो सकता हूँ यूजफुल उपयोगी फॉर देम, तो मैं उनके लिए उपयोगी हो सकता हूँ। गर्ल कहती है how is that possible, वह संभव कैसे है? पॉसिबल संभव, how is that possible, वह संभव कैसे है? मिस्टर Garbage मिस्टर कूड़ा करकट कहते हैं there I mix, वहाँ मैं मिल जाता हूँ विद सॉइल मिट्टी से एंड टर्न और बदल जाता हूँ इनटू मैन्योर खाद में टू ग्रो रिच क्रॉप्स, अच्छी रिच क्रॉप्स अच्छी समृद्ध फसल उगाने के लिए फॉर you तुम्हारे लिए, मैं तुम्हारे लिए अच्छी फसल उगाने के लिए खाद में बदल जाता हूँ। गर्ल कहती है, लड़की कहती है that's good, यह तो अच्छी बात है। बट who is that, लेकिन वह कौन है? Mister Garbage she is Mrs Polythene, वे पॉलीथीन हैं। गर्ल लड़की Mrs Polythene she looks so pretty, वह तो बहुत दिखती है सो प्रेटी इतनी सुंदर। Mister Garbage कूड़ा करकट महोदय कहते हैं, डियर चाइल्ड, प्यारी बच्ची, नो डाउट, इसमें कोई संदेह नहीं, शी इज़ वेरी प्रिटी, वो बहुत ही अधिक सुंदर है, एंड यूजफुल, और उपयोगी भी। बट do you know, क्या आपको पता है, एनिमल्स डाई, पशु मर जाते हैं, if they swallow it, यदि वे इसे स्वालो कर लेते हैं, निगल लेते हैं। She is the most dangerous enemy of man, वह मनुष्य का एक सबसे खतरनाक शत्रु है, एनिमी है। गर्ल, लड़की कहती है, इन what way, किस तरह से, किस प्रकार से। मिस्टर Garbage, मिस्टर कूड़ा कूड़ा करकट कहते हैं, because she is made of plastic, क्योंकि शी is made of, वो बनी हुई होती है प्लास्टिक, प्लास्टिक से। एज I told you, जैसा कि आपको बताया गया है, I can mix with soil, मैं मिट्टी में मिल सकता हूँ, मिक्स मिल सकता हूँ। बट, लेकिन प्लास्टिक नेवर मिक्सेस, लेकिन प्लास्टिक कभी नहीं मिलती है विथ सॉइल, मिट्टी से, लेकिन प्लास्टिक कभी मिट्टी से नहीं मिलती है। It remains in the soil, यह बची रहती है, शेष रहती है, इन the soil, मिट्टी में, फॉर ए लॉन्ग टाइम, एक लंबे समय तक। गर्ल कहती है, लड़की कहती है, फॉर how long, कितने लंबे समय तक। मिस्टर Garbage, मिस्टर Garbage कहते हैं, ऑलमोस्ट फॉर एवर, प्रायः हमेशा के लिए, फॉर एवर, हमेशा हमेशा के लिए। गर्ल, लड़की कहती है, बट my मिस्टर Garbage, लेकिन mister Garbage, plastic is everywhere, plastic तो एवरीवेयर हर जगह है। We use so many things, हम प्रयोग करते हैं बहुत सारी वस्तुएं, मेड ऑफ प्लास्टिक, प्लास्टिक से बनी हुई, लाइक टॉयज, जैसा कि खिलौने, कंटेनर्स, डिब्बे, कंप्यूटर्स, कंप्यूटर, क्लॉथ्स, कपड़े, बैग्स, थैले, एक्सेट्रा आदि आदि। ये सब प्लास्टिक से बने होते हैं। मिस्टर Garbage कहते हैं, मिस्टर कूड़ा करकट कहते हैं, यू आर राइट, तुम सही हो, तुम ठीक हो, ठीक कहती हो। पीपल यूज it, लोग इसे प्रयोग करते हैं, because plastic can be moulded, क्योंकि प्लास्टिक को कैन बी माउल्डेड, ढाला जा सकता है, इनटू एनी शेप, किसी भी आकार में, and it does not break, और यह नहीं ब्रेक टूटती है इजीली आसानी से, और यह आसानी से नहीं टूटती है। बट रिमेंबर, लेकिन याद रखो, it is not good for the environment, लेकिन यह इन्वायरमेंट के लिए, पर्यावरण के लिए नॉट इज़ नॉट गुड, यह अच्छी नहीं होती है। गर्ल, लड़की कहती है, ओके ठीक है। I will remember, मैं याद रखूंगी, दिस, इसे, मैं इसे याद रखूंगी, and also ask my family, और कहूंगी अपने परिवार से, एंड नेबर्स, और पड़ोसियों से, to stop using plastic, plastic का प्रयोग करने से पड़ोसियों और परिवार के लोगों को रोकने के लिए कहूँगी। Mr Garbage, गुड, बहुत अच्छा। Then our earth will be, तब हमारी धरती हो जाएगी, अ क्लीन, स्वच्छ एंड हेल्दी प्लेस, और एक स्वास्थ्यप्रद स्थान टू लिव इन, रहने के लिए। तो हमारी पृथ्वी स्वास्थ्यप्रद स्थान और स्वच्छ हो जाएगी। तो मेरे बच्चों, ये आपका पाठ समाप्त हुआ। अब इसके वर्ड मीनिंग जो हैं वे आप और नोट कर लें, ताकि अपनी, अगर आपके पास पुस्तक नहीं है तो नोट कर सकें। आगे समझते हैं question answer. Question number A देखिए, लिस्ट द आइटम्स, उनकी वस्तुओं की सूची बनाइए, you throw, जिन्हें आप फेंक देते हैं, इन द डस्टबिन, कूड़ेदान में, एज गार्बेज, कूड़े की तरह। तो मेरे बच्चे इसे लिस्ट भी बना सकते हैं, परंतु मैंने इसे पूरी तरह आंसर में दे रखा है। देखिए, वी थ्रो वेजिटेबल पील्स, हम फेंक देते हैं वेजिटेबल के छिलकों को, ओल्ड एंड टॉर्न क्लॉथ्स, पुराने और फटे पुराने कपड़ों को, शूज, जूतों को, पेपर्स, कागज़ों को, एंड यूजलेस थिंग्स, और निरर्थक बेकार चीज़ों को, in the dustbin as garbage, garbage की तरह, कूड़े की तरह डस्टबिन में थ्रो, फेंक देते हैं। अब भी देखिए, विच आर द आइटम्स, वे वस्तुएं कौन सी हैं, जनरली सामान्यतः, थ्रोन फेंक दी जाती हैं, एज गार्बेज कूड़े की तरह, दैट कैन बी रीयूज्ड जिन्हें पुनः प्रयोग किया जा सकता है, आर रिसाइकिल्ड या पुनः ढाला जा सकता है। तो मेरे बच्चे इसका आंसर देने के लिए थोड़ा सा बस आपको करना है, विच आर द आइटम्स जो हैं यहीं पर आप लोग का देना है, यूटेंसिल्स जैसे paper and plastic things are generally thrown at garbage that can be reused or recycled. बस हो गया आंसर।
Which are the items की जगह जोड़ना पड़ा, यूटेंसिल्स बर्तन, पेपर कागज एंड प्लास्टिक थिंग्स और प्लास्टिक की वस्तुएँ, इतना जोड़ना पड़ा, बाकी तो क्वेश्चन से ही आपने उतार दिया। सी देखिए, how does garbage get mixed, garbage कूड़ा करकट कैसे मिल जाता है विथ सॉइल मिट्टी से, and become useful for us, और हमारे लिए उपयोगी कैसे आ जा, हो जाता है। तो मेरे बच्चे केवल आपको how does की जगह पर थोड़ा सा जोड़ना है आफ्टर रॉटनिंग, बस इतना ही जोड़ना, बाकी आपको क्वेश्चन से ही उतार देना होगा। तो आंसर देखिए, आफ्टर रॉटनिंग सड़ने के बाद garbage gets mix with soil, कूड़ा करकट मिट्टी से मिल जाता है, and become useful for us, और हमारे लिए उपयोगी हो जाता है। बस। डी देखिए, what happens क्या होता है टू the animals पशुओं को, when they swallow polythene bags, जब वो पॉलीथीन के बैग्स निगल लेते हैं तो पशुओं को क्या होता है। तो मेरे बच्चे इसमें क्या करना है, व्हेन से शुरुआत करनी है आंसर की, व्हेन दे की जगह पर लगा दो एनिमल, बाकी थोड़ा सा जोड़ दो। क्या जोड़ते हैं खुद ही देख लो। लास्ट क्वेश्चन देखिए, how is polythene dangerous for us, polythene हमारे लिए खतरनाक क्यों होती है? तो मेरे बच्चे क्योंकि ये कभी नष्ट नहीं होती, ये दबी पड़ी रहती है और जहाँ पर पड़ी रहती है वही उसी का नुकसान कर देती है। इसलिए इसका आंसर पाने के लिए थोड़ा सा because आदि लगा करके बना दीजिए। क्या लगाइए, it remains for ever, यह हमेशा बनी रहती है। बस आंसर हो गया। इसकी अगली एक्सरसाइज देखिए, चूज the correct option, सही विकल्प चूज चुनिए, to complete the following sentences, नीचे के वाक्यों को पूरा करने के लिए, नीचे के वाक्यों को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुनिए। पहला दिया हुआ है the garbage should be thrown, कूड़े करकट को फेंका जाना चाहिए, इन डस्टबिन्स कूड़ेदानों में, here and there यहाँ वहाँ, इन द क्लासरूम या क्लासरूम में। तो सबको पता चल गया होगा, ए इसका विकल्प होगा इन डस्टबिन्स। ये देखिए, garbage is made of, garbage बना हुआ होता है यूजफुल थिंग्स उपयोगी वस्तुओं का, बी यूजलेस थिंग्स बेकार चीज़ों से, या सी फ्रेश थिंग्स बहुत ताज़ी वस्तुओं से कूड़ा करकट बनता है। तो मेरे बच्चे इसका बी विकल्प होगा, यूजलेस थिंग्स निरर्थक बेकार चीज़ों से कूड़ा करकट बन जाता है। इसका थर्ड देखिए अगला, we should not use polythene because, हमें पॉलीथीन का प्रयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि इट इज़ यूजलेस थिंग, ये बेकार की चीज़ है, लुक्स वेरी प्रिटी बहुत सुंदर दिखती है, कैन not be destroyed इसे नष्ट नहीं किया जा सकता। तो मेरे बच्चे can not be destroyed C इसका विकल्प होगा।
अब बेटा वर्ड पावर देखिए। फिल इन द ब्लैंक्स, खाली स्थान भरिए विद द अप्रोप्रिएट वर्ड्स, उचित शब्दों से गिवन इन द बॉक्स, जो बॉक्स में दिए हुए हैं। एक है माउल्डेड, ढाला गया, मैनोर खाद, हीप ढेर और स्वालो है निगला, निगलना। तो मेरे बच्चे पहला ये देखिए, I try to the tablet with water, हम पानी के साथ क्या करते हैं, स्वालो कर लेते हैं, निगल लेते हैं, तो स्वालो यहाँ पर भरा जाएगा ए में। बी में फार्मर्स ऐड, जोड़ते हैं, किसान जोड़ते हैं, क्या जोड़ देते हैं, मैन्योर टू द सॉइल, खाद जोड़ देते हैं, तो मैन्योर होगा बी में। सी में द पॉटर, पॉटर कहते हैं, अ, कुम्हार को, बर्तन बनाने वाला। माउल्डेड आकार देता है या ढाल देता है द क्ले मिट्टी को इनटू ए पॉट, एक बर्तन में। तो यहाँ पर सी में क्या आएगा, माउल्डेड, और डी में बचा हुआ है आपका हीप, हीप मैंने ढेर, a heap of newspapers, newspapers का ढेर is lying on the table, मेज के ऊपर पड़ा हुआ है। तो मेरे बच्चे यहाँ पर डी का हीप होगा। दूसरे क्वेश्चन में एक बॉक्स दिया हुआ है, इसके अंदर जो मिट्टी में चीज़ें मिल जाती हैं और कुछ चीज़ें मिट्टी में नहीं मिलती हैं, जिन्हें कहते हैं बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल। इनको अलग-अलग दोनों को अपनी कॉपी पर करना है। इसमें देखिए बेटा, match the masculine gender pulling given in the column A, column A में पुल्लिंग दिए हुए हैं with its feminine gender given in column B, और दूसरे में स्त्रीलिंग दिए हुए हैं। तो पुल्लिंग को स्त्रीलिंग से आपको मिलान करके लिखना है, आमने सामने लिखना है। तो देखिए पहला है टाइगर का tigress, nephew niece, peacock peahen, horse mare घोड़ी, और प्रिंस प्रिंसेस राजकुमारी। तो इस प्रकार से बेटा इनको आप लिख लीजिएगा। मेरे बच्चे ये लैंग्वेज प्रैक्टिस में एक कॉलम दिए हुए हैं, इसमें से हर कॉलम से आपको एक शब्द चुनना है और बहुत सारे वाक्य बनाने हैं जिससे आपके बहुत सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। जैसे पहले एक बता देता हूँ, how wide is the road, दूसरा how wide is the river, तो ऐसे how long is the river, इस प्रकार से आप बहुत सारे क्वेश्चन बनाएं। आगे एक्टिविटी है क्रियाकलाप। हमें क्या क्रियाकलाप करने चाहिए ये बताया गया। इट इज़ डिस्कस्ड, ऐसी चर्चा की गई है इन द चैप्टर, इस पाठ में, that we should not use polythene bags, कि हमें पॉलीथीन बैग्स का प्रयोग नहीं करना चाहिए। What should we use in place of polythene bags, हमें पॉलीथीन बैग के स्थान पर क्या प्रयोग करना चाहिए? Make paper and cloth bags, कागज़ और कपड़ों के बैग बनाइए with the help of your teacher, अपने टीचर या अपने माता पिता की मदद से। ये एक्टिविटी दी हुई है, चाहें तो आप ये करके देखें घर पर। इस प्रकार पूरा पाठ समाप्त हुआ। नमस्कार, फिर आगे मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। सब्सक्राइब न किया हो तो कर लेना मेरे बच्चे।